इंडिया को नीजिलेंड के खिलाफ करारी हार का सामना करना पड़ा है लेकिन इस हार के बाद टीम इंडिया के विकट कीपर रिशब पंत को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है रिशब पंत ने हाली में एक पोस्ट डाला है जिसने सभी को हैरान किया पंत को लेकर एक रिपोर्ट सामने आ रही है और रिपोर्ट्स में ये दावा किया जा रहा है कि दिल्ली की टीम पंत को कपतानी से हटाना चाहती है। इसी बीच रिशब पंत ने अपने इंस्टा पर दो अजी पोस्ट भी डाले है। पंत के पहले पोस्ट की बात करें तो पंत ने लिखा कि अपने विजन पर विश्वास रखें तब ही जब दूसरे उसे ना देख पाए। आपका विश्वास ही आपकी भविस्थे की सफलता का बीच है। रिशब पंत ने इसके कुछ देर बाद ही एक और पोस्ट शेयर किया। जिसमें उन्होंने लिखा कि कभी कभी चुप रहना और भगवान को लोगों को दिखाने देना सबसे अच्छा होता है। पंत के इन दोनों ही पोस्ट ने फैंस को उलजर में डाला है। कुछ फैंस का कहना है कि पंत का ये पोस्ट अपनी आईपियल टीम से ही जुड़ा है और वो खुद को कप्तान के पत से हटाए जाने की खबर से दुखी होंगे। इसी वज़े से उन्होंने ये पोस्ट किया है। दिली कैपिटल्स की बात करें तो इस मैनेजमेंट ने हाली में अपने कोच रिकी पॉंटिंग को भी टीम से निकाला है। और शायद कप्तानी को लेकर भी अब ये फ्रेंचाइजी बड़ा फैसला लेने वाली है। पंत को साल 2021 में दिली कैपिटल्स का कप्तान बनाया गया था। जब स्रेश सेयर आईपिल से चोटी हो गए थी। स्रेश सेयर की वापसी की बात भी फ्रेंचाइजी ने पंत को कप्तान बनाया रखा। लेकिन पंत की कप्तानी की बात करें तो रिशब पंत ने अपनी कप्तानी से दिल्ली की टीम को एक बार भी चैंपियन नहीं बनाया है। ऐसे में अब दिल्ली की टीम शायद कप्तानी पर बड़ा फैसला लेने वाली है। इसी वजे से पंत इस तरह की पोश्ट के जरिये अपनी नाराजगी जता रहे हैं